StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपको विश्वास होगा अगर मैं आपसे कहूं कि एक समय था जब पाकिस्तान स्पेस प्रोग्राम में भारत से भी आगे था। जी हां, मैं आपसे बात कर रहा हूं 1960s की, जब दोनों देशों ने एक साथ शुरुआत की थी स्पेस प्रोग्राम की, लेकिन स्टार्टिंग में पाकिस्तान हमसे आगे निकल गया था। उसका भी मैं आपको कारण बताऊंगा, लेकिन आपको तो पता ही है पाकिस्तान पाकिस्तान है। पाकिस्तान को चाहिए था कश्मीर और उसमें वो इतना पागल हो गया कि उसने अपना सारा डेवलपमेंट, स्पेस प्रोग्राम, लोगों की भलाई, उन सबको पीछे छोड़ दिया। और आज के डेट में आप देख सकते हो भारत और पाकिस्तान में कितना ज्यादा अंतर है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि अभी अगर आप देखोगे, आपने नाम भी सुना होगा, इमरान खान की सरकार में एक मिनिस्टर थे, साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर, जो हमेशा इसरो को क्रिटिसाइज करते रहते थे, मॉक करते रहते थे। अब उन्होंने यहां पर तारीफ की है chandrayaan 3 की। ये आप देख सकते हैं, Pakistan ex minister calls for chandrayaan 3 live telecast weeks after bizarre tweet. तो इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा कि एग्जैक्टली क्या क्या है और भारत और पाकिस्तान की जो जर्नी रही है स्पेस प्रोग्राम में वो भी हम जानेंगे। काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई बैच आप लेना चाहते थे तो 3 लाइव बैच आज से ही हमारा स्टार्ट हो रहा है। आपके पास बड़ा मौका है, प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कर सकते हैं आप इन तीनों बैचेस से। Pure English, pure Hindi, English कोई भी आप लेना चाहें हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव। ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि अभी एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, former Pakistan minister, science and technology minister Imran Khan की सरकार में फवाद हुसैन चौधरी, उन्होंने काफी मॉक किया था इसरो को। काफी लंबे साल तक उन्होंने कई सारी चीजें लिखी थी, क्रिटिसाइज किया था इसरो को लेकर। लेकिन अब अगर आप देखोगे फाइनली उनके द्वारा तारीफ की जा रही है, chandrayaan 3 की तारीफ की जा रही है और उनको उनका कहना है कि it is a historic moment for humankind. आप देख सकते हो ट्विटर पर, जो कि अब एक्स हो गया है, यहां पर उन्होंने इसको ट्वीट लिखा है, Pakistan media should show Chandrayaan moon landing live tomorrow at 6:15 PM. Historic moment for humankind, especially for the people, scientists and space community of India. तो यहां पर अब वो भारत की तारीफ कर रहे हैं, इसरो की तारीफ कर रहे हैं, हमारे साइंटिस्ट की तारीफ कर रहे हैं और हमें यहां पर कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं। देखिए ये यहां पर इतना सिग्निफिकेंस क्यों हो जाता है, क्योंकि कुछ समय पहले ही अगर आप देखोगे तो उनका कुछ वीडियो सामने आ गया था एंड I am sure कि आप में से ज्यादातर लोगों ने यह वीडियो देखा होगा, सोशल मीडिया से लेकर हर जगह वो वीडियो वायरल हुआ था। बेसिकली वो एक टीवी प्रोग्राम में गए थे, डिबेट में गए थे और वो बातचीत कर रहे थे और उस बातचीत में पता है उन्होंने पहले क्या बोला, उन्होंने कहा इतने पापड़ बेलने की क्या जरूरत है, मतलब कि हमें चांद पर जाने के लिए इतना क्यों प्रयास करने की जरूरत है, जब चांद जो है नजर आ जाता है हमें यहीं से धरती से एग्जैक्टली।
उसकी लोकेशन पता लग जाती है, किस टेरिटरी में उसका क्या एल्टीट्यूड है वो हमें पता लग जाता है। तो वो सारी चीजें जब हम धरती से ही पता लगा लेते हैं तो हमें वहां पर जाने की जरूरत क्या है। वो एक तरह से मॉक कर रहे थे, या तो आप कह सकते हो लैक ऑफ नॉलेज है उनको, इस तरह की बयान देना। और वो भी सोच के देखिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर, आप सोच सकते हो इस तरह का बयान क्या होगा, मतलब उस देश का क्या होगा जब उनका साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर इस तरह का है। तो वो जो बयान आया था उसको, उसका काफी वायरल हुआ था, वो वीडियो हर जगह चल रहा था। और मैं आपको बता दूं सिर्फ यही नहीं, 2019 में आपको याद होगा Chandrayaan 2 mission, again Chandrayaan 2 mission again बड़ा, बहुत बड़ा मिशन था और इसमें हमें आशा था कि हमें सफलता मिलेगी। खैर वो नहीं हो पाया। यहां पर जो ऑर्बिटर था वहीं तक हमें सफलता मिली और जो विक्रम लैंडर और प्रज्ञान रोवर है जो हमें उतारना था, चांद पर चलाना था, वो नहीं हो पाया। खैर होपफुली आज ये हो जाएगा, हम कोशिश यही कर रहे हैं, सब लोग शाम को 6 बजे देखेंगे इसको। खैर यहां पर क्या हुआ कि 2019 में जब ये चंद्रयान 2 मिशन फेल हुआ था, उस समय यही लीडर, पाकिस्तान के लीडर फवाद चौधरी, उन्होंने यह कहा कि उन्होंने मॉक किया अगेन कि भारत को इतना सारा पैसा 900 रुपए, 900 करोड़ रुपए खर्च करने की क्या जरूरत थी, मतलब कि इस तरह की अननोन टेरिटरी में जाने की जरूरत ही क्या है। देखिए यहां पर बात सही है कि भारत का जो पैसा है वो 960 करोड़ खर्च हुआ था चंद्रयान 2 में, लेकिन chandrayaan 3 उससे भी सस्ता है। सबसे बड़ी बात इसमें हमें जानने की है कि बाकी स्पेस प्रोग्राम के मुकाबले हमारा जो प्रोग्राम है वो बहुत सस्ता होता है, बहुत ज्यादा, मतलब 5-10 गुना ज्यादा हम सस्ते में इस तरह के जो लॉन्चेज हैं वो कर पाते हैं और इसरो ने इसकी महारत हासिल की है और इसीलिए हम जाने जाते हैं। आज के डेट में आप देखोगे ज्यादातर देशों के द्वारा जो सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए बोला जाता है वो इसरो के पास आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम सस्ते दाम पर उनके सैटेलाइट को लॉन्च कर देते हैं। बहुत सारी जो मूवीज बनी है उनसे भी सस्ते दाम पर हमने ये लॉन्च किया है chandrayaan 3 भी। खैर यहां पर सबसे पहले अब हम यहां पर जानेंगे कि एग्जैक्टली भारत और पाकिस्तान में इतनी बड़ा डिफरेंस, इतना बड़ा गैप स्पेस प्रोग्राम में आया कैसे। देखिए लंबे समय तक आपने देखा होगा देश की आजादी से लेकर अभी तक अगर आप देखते होगे तो काफी ज्यादा कंपैरिजन होता है भारत और पाकिस्तान में, चाहे इकोनॉमी हो, कुछ कुछ हो, हर चीज को लेकर कंपैरिजन इनफैक्ट मैं कहूंगा होता था। पहले इस तरह की चीजें कंपैरिजन पाकिस्तान के साथ हुआ करती थी, लेकिन आज के डेट में किसी भी सेक्टर में आप ले लीजिए, मतलब जो हालत पाकिस्तान की है, कर्ज में डूबा हुआ है पाकिस्तान, और वहीं अगर आप कंपेयर करो भारत जैसा देश जो कि थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने वाला है अगले 2-4 सालों में, तो दोनों में आपको यह सच कंपैरिजन रह नहीं गया है। जहां तक स्पेस प्रोग्राम की बात है, बहुत लोग इंटरेस्टेड होंगे क्योंकि आज हमारा chandrayaan 3 लैंड करने वाला है, तो काफी लोग इंटरेस्टेड होंगे कि क्या पाकिस्तान में भी कोई स्पेस प्रोग्राम है, जैसे भारत के अंदर इसरो है, क्या पाकिस्तान में भी इस तरह की कोई एजेंसी है? मैं आपको बता दूं वहां पर भी है और उसको बोला जाता है स्पार्को। जी हां, स्पार्को, इसका फुल फॉर्म I think ये होगा स्पेस एंड अपर, सॉरी ये सुपार्को होना चाहिए, I think S U P A R C O, तो इसका फुल फॉर्म होगा Space and upper atmosphere research commission, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है। तो जैसे इसरो है वैसे ही वैसे ही पाकिस्तान के अंदर सुपारको आपको देखने को मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं कि स्टार्टिंग में जब 1960s में भारत और पाकिस्तान दोनों स्पेस प्रोग्राम को लॉन्च कर रहे थे अपने, उस समय पाकिस्तान भारत से आगे निकल गया था, क्योंकि 1962 में पाकिस्तान ने अपना पहला जो रॉकेट है उसको स्पेस में लॉन्च किया था। तब तक भारत ऐसा नहीं कर पाया था। और ये मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान एशिया का थर्ड कंट्री बना था ऐसा करने वाला। सोच के देखिए, 1962 की मैं बात कर रहा हूं। एंड प्रॉब्लम क्या है, पाकिस्तान बाकी सारे सेक्टर्स की तरह इसमें भी धीरे धीरे फेल हो गया। उसका सबसे बड़ा कारण है that is none other than military theocratic state. मतलब पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री की इतनी बड़ी दखल होना। देखिए कोई भी देश हो, देखिए हमारे यहां पर भी डेमोक्रेसी है, बहुत सारी खामियां होंगी, बहुत सारे प्रॉब्लम्स होंगे, लेकिन अल्टीमेटली आपको समझना है कि जो हमारे नेता होते हैं, जो जिनको हम चुनकर भेजते हैं, वो जवाबदेही होती है उनकी। पांच साल बाद उनको वापस आना होता है, हमसे यहां पर वोट मांगने होते हैं और उसके हिसाब से पूरा सिस्टम सही तरीके से वर्क करता है। अब इसी बीच में मैं कहूं कि जो आर्मी है वो टेक ओवर कर लेगी, फिर वापस से यहां पर सिविलियन गवर्नमेंट आएगी, सिविलियन गवर्नमेंट को पीछे से आर्मी फिर पुश करेगी, तो क्या कभी कोई चीज सक्सेसफुल हो पाती है? देश में, पूरे दुनिया में कोई ऐसा एग्जाम्पल नहीं है किसी भी देश में जहां पर मिलिट्री इंटरफेयर करती हो और वो देश सक्सेसफुल हो, ऐसा कोई भी नहीं है। और वही चीज पाकिस्तान में आपको देखने को मिलेगा। विद इन कुछ ईयर्स के अंदर, मतलब 1962 में ही उन्होंने पहला रॉकेट लॉन्च किया, उसके कुछ सालों में ही आप देखोगे वो अपने रास्ते से भटक गए। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि स्टार्टिंग में पाकिस्तान कैसे आगे निकल गया। देखो, इसका मेन कारण था यूएसए। आपको पता ही भी होगा कि उस समय अगर आप देखोगे तो कुछ हद तक भारत का जो टिल्ट है वो यूएसएसआर की तरफ था, हमें काफी मदद मिलती थी और कहीं ना कहीं उसी को काउंटर करने के लिए यूएसए ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया और पाकिस्तान को ऐसा लगा कि मून का रिसर्च करने के लिए, मून को स्टडी करने के लिए, स्पेस को स्टडी करने के लिए पाकिस्तान को वो अपना बेस बना सकता है। और इसी की वजह से अमेरिका ने कोलैबोरेट किया पाकिस्तान के साथ, तो उसको काफी सारी चीजों में मदद की और यही कारण है जिसकी वजह से उनका जो पहला रॉकेट है रहबर वन, वो लॉन्च हो पाया था। तो ध्यान रखिएगा उसमें यूएसए का बहुत बड़ा रोल था। और आगे आने वाले 10 साल में जो सुपारको है, जो मैं आपको बता रहा था, उनका जो पूरा जो स्पेस प्रोग्राम है, जो एजेंसी है, उन्होंने कई प्रकार के जो साउंडिंग रॉकेट्स हैं उसको लॉन्च किया। मतलब लगातार पाकिस्तान कई तरह के साउंडिंग रॉकेट्स को लॉन्च करते जा रहा था with the help of US and China both. लेकिन आगे क्या होता है, सेवेंटीज में, नाइनटीन सेवेंटीज आते आते उनका जो पूरा स्पेस प्रोग्राम है वो मोमेंटम लूज कर जाता है। और उसका मेन कारण क्या है, उनको चाहिए था कश्मीर और वो न्यूक्लियर न्यूक्लियर जो पावर है उसकी रेस में आगे बढ़ गए। उनको अब ऐसा लगा कि अभी तो अभी तो हमें सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियर चाहिए, उनको कुछ भी नहीं दिखने लगा। इनफैक्ट आपको याद होगा उनके जो एक लीडर थे भुट्टो, उन्होंने काफी फेमसली इस चीज को कहा था, आज भी उसको याद किया जाता है। उनका कहना था कि पाकिस्तान के लोग घास भले ही खा लेंगे लेकिन न्यूक्लियर बॉम्ब तो बनाकर ही रहेंगे। सोच के देखिए। और इसी से प्रेरणा लेते हुए जो जनरल जियाउल हक हैं, उन्होंने अपनी पूरी एनर्जी, उनका जो पूरा डायरेक्शन है वो स्पेस रिसर्च से हटाकर न्यूक्लियर प्रोग्राम की तरफ झोंक दिया। तो सारा पैसा सब कुछ न्यूक्लियर प्रोग्राम की तरफ जाने लगा और अगले एक दशक के अंदर जो पाकिस्तान का पूरा बना बनाया स्पेस प्रोग्राम था वो खत्म होता गया और वो काफी पीछे हो गए भारत के मुकाबले। और भारत, आपको पता ही है, हमने पहला अपना जो सैटेलाइट है आर्यभट्ट वो 1975 में लॉन्च किया था। और पता है आपको, पाकिस्तान अपना रॉकेट पहले लॉन्च करने के बावजूद उनका जो पहला सैटेलाइट है वो उन्होंने 15 साल बाद लॉन्च किया, मतलब 1990 में अपना पहला सैटेलाइट उन्होंने लॉन्च किया था। सोच के देखिए कितना बड़ा गैप आ गया विद इन फ्यू इयर्स। और आज तो कुछ कंपैरिजन किया ही नहीं जा सकता। कंक्लूजन यही निकलता है कि पाकिस्तान एक कर्ज से डूबा हुआ देश आज के डेट में हो चुका है, वो स्पेस प्रोग्राम अफोर्ड ही नहीं कर सकता। उसके लिए सबसे जरूरी है कि पहले अपने लोगों के लिए यहाँ पर जो भूखे हैं, जो, जो वहां पर उनको अनाज नहीं मिल रहा है, खैर जो भी है वो सारी चीजों के ऊपर फोकस किया जाए। और यहां पर कहीं ना कहीं हमें प्रेरणा भी लेनी चाहिए कि क्या हमें नहीं करना है। मतलब पाकिस्तान जो जिस दिशा में गया है वो भारत को तो कभी सोचना भी नहीं है, उस दिशा में देखना भी नहीं है, हम काफी उससे आगे निकल चुके हैं, there is no doubt about it. ठीक है, तो आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से एक अपॉर्चुनिटी लगी होगी। मैंने भी सोचा कि आपको इसके बारे में बताया जाए जब ये खबर आई। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं पृथ्वी 2 से रिलेटेड, आपको बताना इसका राइट आंसर क्या है। इसका सही उत्तर आप, आपको मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाला करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. कोई भी आपको बैच लेना हो, एंड आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।